इन प्रीवियस ईयर जब कोविड नाइन्टीन का लॉकडाउन खत्म हो गया था, तब एक ही चीज़ शुरू हो गई थी लॉकडाउन खत्म होने से पहले, वो है अल्कोहलिक लिकर। ऐसा क्यों? क्योंकि major part of our state government's revenue is comes from alcohol. जी हाँ, Alcohol पे कितना tax लगता है, कौन से कौन से टाइप्स का tax Alcohol पे लगता है एंड कितने परसेंटेज पे tax लगता है, इसके बारे में ये वीडियो, वीडियो में हम चर्चा करेंगे। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। वन इंटरेस्टिंग पार्ट, अगर आप Alcohol बायर हो, अगर आप रुपीज हंड्रेड का Alcohol बाय करते हो तो लमसम आप रुपीज एटी फाइव रुपीज उसमें tax पे करते हो, रादर देन उसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट, उसकी सेलिंग कॉस्ट, उसके अदर्स कमीशन, इसको छोड़ के आप एटी फाइव रुपीज तक उस पर tax पे करते हो Alcohol पे। इतना tax Alcohol पे लगता है। Alcohol पे लगने वाला tax रहता है फोर टाइप्स में। फर्स्ट इज एक्साइज ड्यूटी, वो लगता है मैन्युफैक्चरिंग के टाइम में। Second is sales tax, third gallonage tax and fourth licence fee. मतलब Alcohol बेचने के लिए या फिर खरीदने के लिए जो लाइसेंस लगते हैं उसकी फीस भी आपको पे करना पड़ती है एज अ tax. और ये पूरा का पूरा रेवेन्यू जाता है state government and central government को। तो major source of revenue for central and state government is come from alcohol. That's why the rates of alcohol is too high and from last two years it's increasing and increasing because of some silly points and some changes in indirect tax, taxation systems, such as जब पहले वैट एंड सेल्स tax था, CST था, तब इनपुट पे, इनपुट मीन्स जो Alcohol बनाने के लिए जो इनपुट्स एंड रॉ मटेरियल्स लगते हैं, जो कच्चा माल लगता है, उसको पहले वैट एंड CST लगता था बारह से पंद्रह टक्के से, बारह से पंद्रह टक्का से उसको वैट एंड CST लगता था। लेकिन जब से ये tax GST में सबस्यूम हो गए तब से GST लगता है एटीन परसेंट से, मतलब यहाँ पे इनपुट पे ही थ्री परसेंट का tax बढ़ गया। एंड ट्रांसपोर्टेशन पे भी सेम चीज हुआ, जब पहले वही tax बारह से पंद्रह परसेंट लगता था सर्विस पे, अब वो tax है एटीन परसेंट से। तो यही सिक्स परसेंट की इंक्रीज हो गई लास्ट टू ईयर्स में। इसीलिए अभी Alcohol के रेट्स बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं एंड आप उस पर कोई कोई तो डबल हो गए हैं as compare to previous two years. Alcohol पे इतना tax सरकार क्यों लगाती है? क्योंकि Alcohol का कंजम्पशन सरकार को रोकना है, उसे कम करना है, इसलिए सरकार उस पर ज़्यादा से ज़्यादा tax लग, लगाती है एंड उसका कंजम्पशन कम करने का प्रयास करती है। इसलिए क्या होता है, Alcohol पे जो भी आप अमाउंट पे करेंगे उसमें tax अमाउंट का जो प्रपोर्शन है वो सबसे ज़्यादा रहेगा as compare to other cost such as manufacturing, transportation, commissions and other जो भी कॉस्ट उसमें रहेंगे उसके प्रपोर्शन में ये tax की अमाउंट बहुत ज़्यादा रहेगी, क्योंकि सरकार उसे कंजम्पशन करना कम करना चाहती है, क्योंकि वो अपने लिए हानिकारक है। अल्टीमेट पॉइंट, Alcohol पे tax कितना लगता है। जब Alcohol मैन्युफैक्चरिंग होती है तो उस, उस पे एक फिक्स अमाउंट आप पकड़ लेंगे, एज पर माय नॉलेज वो लीटर्स पे लगता है। अगर आप एक लीटर Alcohol प्रोड्यूस करते हो तो उस पे एक्साइज ड्यूटी लगेगी फिफ्टीन रुपीज़। वो वेरी करती है ट्वेल्व परसेंट टू फिफ्टीन परसेंट तक, लेकिन आप मान लीजिए अगर सौ रुपये में कोई Alcohol प्रोड्यूस हो रहा है तो उस पर fifteen rupees means fifteen percentage, fifteen percent उस पर एक्साइज लगेगा। फिर उसके बाद में ये वन वन फाइव रुपीज़ हो गए, हंड्रेड प्लस फिफ्टीन रुपीज़, then ये वन वन फाइव पे आपका लगेगा वैट। वैट लगेगा same as per the state government policy या फिर जो भी पर्टिकुलर स्टेट का स्टेट tax है वो लगेगा बारह से पंद्रह परसेंट, मतलब अगेन उसमें बढ़ोतरी हो जाएगी बारह से पंद्रह परसेंट की। फिर ये अमाउंट लमसम आपकी चली जाएगी वन फोर्टी तक। यह मैं अप्रोक्सीमेट आपको बता रहा हूँ, हंड्रेड का प्रोड्यूस हुआ Alcohol वन फोर्टी तक चला जाएगा सिर्फ दो tax से, first is excise, second is VAT. फिर इसमें लगेगी लाइसेंस फी, मतलब जो भी कोई आपको ये बेच रहा है उसको भी उसका लाइसेंस लेने, लेना पड़ेगा लीगली, एंड जो भी इसको खरीद रहा है कोई कोई उसको भी इसका लाइसेंस लेना पड़ता है अगर आपको लीगली शराब पीनी है या फिर Alcohol कंज्यूम करना है तो। तो इसका आपको वो लाइसेंस फी आपको गिर जाएगी कम से कम एक फिफ्टीन परसेंट तक, आप वो वन फोर्टी पे पकड़ लो तो ये अमाउंट चली जाएगी वन फिफ्टी से वन सिक्सटी रुपीज़ तक, including that other tax which is name as gallonage tax. Gallonage tax मतलब जो भी आप गैलन्स या फिर जिसमें भी ये शराब भरते हो उसका भी कुछ tax लगता है जब आप इसको ट्रांसपोर्ट करते हो। तो ये tax मिलके आपकी ट्वेंटी टू फोर्टी परसेंट या फिर फोर्टी से भी कभी-कभी ज़्यादा आपको tax देना पड़ेगा। हर पर हंड्रेड रुपीज़ आपको अगर लमसम देखना है तो एटी फाइव परसेंटेज तक आपको कभी-कभी tax देना पड़ता है Alcohol पे। वो डिपेंड करेगा स्टेट की पॉलिसी के हिसाब से, वो स्टेट कितना अगेंस्ट है शराब के या फिर Alcohol के, या फिर ये डिपेंड करेगा the percentage of tax on that particular state.